नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sonad study point के ऊपर। बात करेंगे चिकित्सा विभाग भर्ती के बारे में। चिकित्सा मंत्री के निर्देश के बाद भी जारी नहीं हुआ कैलेंडर जारी। फार्मासिस्ट भर्ती का काम अभी चल रहा है। दो से चार दिन में लगेगी आचार संहिता, पाँच बड़ी भर्तियाँ अटकेगी आचार संहिता में। तो इन्हीं बातों को लेकर के इस सेशन में चर्चा करने वाले हैं कि चिकित्सा मंत्री के निर्देश के बाद भी सीफू ने क्यों नहीं किया कैलेंडर जारी और फार्मासिस्ट भर्ती का काम अभी चल रहा है। जो बच्चे पूछ रहे हैं कि फार्मासिस्ट की provisional list कब आएगी, तो विद्यार्थियों फार्मासिस्ट का काम अभी चालू है। जैसे ही काम पूरा होता है आपकी फार्मासिस्ट की provisional list जारी हो जाएगी और दो से चार दिन में लगेगी आचार संहिता, पाँच बड़ी भर्तियाँ अटकने की है संभावना। तो अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। बात करें इसके अंदर आज दैनिक भास्कर ने आखिरी कब तक होगी सीफू की भर्तियाँ, चिकित्सा मंत्री के निर्देश के बाद भी जारी नहीं हुआ कैलेंडर, दो से चार दिन में आचार संहिता की संभावना। बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस पदों में से केवल पाँच सौ चौदह पदों की तीन भर्तियों का परिणाम हुआ जारी, पाँच बड़ी भर्तियाँ अटकी। सीफू की ओर से भर्तियों की लापरवाही बरती जा रही है। चिकित्सा मंत्री के निर्देश के बावजूद अब तक भर्तियों का कैलेंडर जारी नहीं हुआ। पिछले दिनों चिकित्सा मंत्री गजेंद्र सिंह खींवसर ने सीफू की भर्तियों को जारी रखते हुए इनका कैलेंडर जारी करने के निर्देश दिए थे। इसके बावजूद अभी तक कैलेंडर जारी नहीं हुआ। वाही वाही लूटने के लिए सीफू ने तीन भर्तियों का परिणाम जारी कर दिया। इन तीनों में कुल पदों की संख्या महज 514 है। देखा जाए तो ये अभ्यर्थियों को राहत देने के लिए ऊंट के मुंह में जीरा साबित हुआ, क्योंकि सीफू की आठ भर्तियों में बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस पद है। इनमें से बीस हज़ार बत्तीस पदों का परिणाम अभी जारी नहीं हुआ। बेरोजगार युवाओं की बड़ी भर्तियों का परिणाम इंतजार था। अगले दो से चार दिन के भीतर लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लगने की संभावना है। ऐसे में बड़ी भर्तियों का परिणाम अटकने की नौबत आ गई है। इससे युवाओं में निराशा है। चिकित्सा मंत्री के निर्देश के बाद सीफू ने नेत्र सहायक भर्ती, डेंटल टेक्नीशियन और ईसीजी टेक्नीशियन भर्ती की अंतिम चयन सूची जारी की। युवाओं को बड़ी भर्तियों, nursing officer, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता, फार्मासिस्ट, lab technician भर्ती और सहायक रेडियोग्राफर भर्ती के परिणाम का इंतजार है। बेरोजगार युवाओं का कहना है कि इन भर्तियों को जल्दी से जल्दी पूरा किया जाए ताकि राहत मिल सके। ये भर्तियाँ पिछली सरकार के समय निकाली गई थी। इनमें से फार्मासिस्ट भर्ती के अलावा चार अन्य भर्तियों में केवल अंतिम चयन सूची जारी होनी है। फार्मासिस्ट भर्ती का काम जांच का काम अभी चल रहा है। फार्मासिस्ट भर्ती में बाहरी राज्यों के डिग्री और प्रदेश के निजी विश्वविद्यालयों की डिग्रियों की जांच होनी है। इसके लिए चिकित्सा विभाग ने कार्रवाई प्रारंभ कर दी है। इस भर्ती में आवेदन करने वाले आठ सौ तिरालीस के पास बाहरी राज्यों और छह सौ चौहत्तर के पास प्रदेश के निजी विश्वविद्यालयों की डिग्री है। इन डिग्रियों की जांच के बाद ही भर्ती की प्रोविजनल परिणाम जारी होगा। इसके बाद आगे की प्रक्रिया शुरू होगी। जांच का काम अभी चल रहा है, तय नहीं कि कब तक पूरा होगा। ऐसे में अभी तक भर्ती लोकसभा चुनाव के बाद ही पूरी हो पाएगी। तो दोस्तों, फार्मासिस्ट की जो भर्ती है आपकी लोकसभा चुनाव के बाद ही पूरी होगी। पांच बड़ी भर्तियां जिनकी अंतिम चयन सूची जारी नहीं। nursing officer, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता, फार्मासिस्ट, lab technician, सहायक रेडियोग्राफर, कुल बीस हज़ार बत्तीस पदों की ये पांच बड़ी भर्तियां हैं जिनकी अंतिम चयन सूची अभी आना बाकी है। इन तीन छोटी भर्तियों की जो 514 पद थे, इनकी जो provisional list है, वो सॉरी final list है, अंतिम चयन सूची है, जारी कर दी गई है। चिकित्सा विभाग में सरकारी नौकरी पाने के लिए बेरोजगार युवा लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। सीफू को काम में तेजी दिखाते हुए बड़ी भर्तियों का कैलेंडर जारी करना चाहिए ताकि युवाओं को राहत मिल सके। भरत बेनीवाल, अध्यक्ष, राष्ट्रीय रोजगार संघ। तो आपकी जो भर्तियां हैं, अब आचार संहिता दो से चार दिन में 20 तारीख के लगभग आपकी आचार संहिता लगने वाली है। तो कहीं ना कहीं आपकी भर्तियां अगर सीफू कैलेंडर जारी नहीं करता है तो कहीं ना कहीं आपकी भर्तियां आचार संहिता में अटकेगी और आचार संहिता के बाद में ही आपकी भर्तियां क्या होगी, पूरी होगी। तो बेरोजगारों को दो, को यह बेरोजगारों को धोखा है कि कहीं इनकी पूरी की पूरी भर्तियां आचार संहिता के बाद में, लोकसभा चुनाव के बाद में पूरी हो। बेरोजगार चाहते हैं कि कैलेंडर जारी हो और चुनाव आयोग से परमिशन लेके इनकी भर्तियों को आचार संहिता में ही पूरा किया जाए, लेकिन ये तो टाइम बताएगा कि आपकी भर्तियां पूरी होगी या नहीं होगी। फार्मासिस्ट भाइयों का भी काम अभी चल रहा है, इनकी भर्ती भी लोकसभा चुनाव के बाद ही पूरी होने वाली है। तो ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ओके, धन्यवाद।